इस्पेन की राधानी मैडरीट की सड़कों पर जब ये परेड निकली तो इस अनोखे परेड को देखने के लिए लोगों का हुजून सड़कों के किनारे उमड पड़ी छोटे बच्चों से लेकर जवान, भुजूर्ग, हर उम्र के लोग इस पारंपरिक परेड का हिस्सा बनने नसिर्वी स्पेन से बलकि दुनिया भर से यहाँ पहुचे खुबसूरत परिधानों के साथ साथ रंग बिरंगी रोश्णी अलग-अलग कलाकृतियों के साथ साथ ड्रम और बेंड बाजों के धुन पर लोग थिरकते नज़र आए हैरत अंगेच कर्तब और कार्टून करेक्टर की भेश में मौजूद लोगों ने बच्चों के साथ खूब मनुरंजन किया तो ही इस दौरान डांस का भी अनोखा अंदाज नज़र आया परेड में शामिल लोग इस दौरान बच्चों को गिफ्ट भी बाटते नज़र आये इस अनोखे परेड को एपिफेनी के नाम से भी जाना जाता है क्रिस्मस के 12 दिन बाद इस उत्सों का आयोजन होता है इसे तीन राजाओं का दिन भी कहा जाता है यूशु के जन्म के बाद बेथलम में तीन राजाओं के आगमन पर परेड का आयोजन किया गया था और तब से ही ये परंपरा इस पेन में मनाई जाती है कई स्पेनिश लोग इस उत्सो को क्रिस्मस से भी जादा महतुपूर मानते हैं और बच्चे इस मज़ेदार परेट का हर साल इंतिजार करते हैं ताकि इस जोरदार उत्सो का जम कर लुथ उठा सके